तो वीडियो स्टार्ट करें।
जय हिंद दोस्तों।
तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Redmi की तरफ से तीन फोन लॉन्च हुए हैं 10X series के, 10X 4G, 10X और 10x Pro। तो यहाँ पर हम भाई 4G की बात नहीं करेंगे, यहाँ पर हम 10X और 10x Pro की बात करेंगे। तो यहाँ पर जो बेस वेरिएंट है 10X का वो रखा गया है भाई 664 GB का, जिसका प्राइस रखा गया है 1599 युआन, करीब करीब 17,000 रुपए इंडियन करेंसी में। और वहीं पर बात करूँ Pro की, तो यहाँ पर 8 128 GB का बेस वेरियंट है, जिसका प्राइस रखा गया है 2299 युआन, करीब करीब 24,000 रुपए इंडियन करेंसी में। तो यहाँ पर भाई इस प्राइस रेंज में इसके अंदर जो स्पेसिफिकेशन है वो काफी तगड़ी है। अगर आप गेमिंग करते हैं तो ये फोन आपके लिए होने वाला है। अब ऐसा किस वजह से, तो उसके लिए पूरी वीडियो जरूर देखना। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को कर देना प्रेस, और एम करते इस वीडियो पर 2.5 के लाइक्स का। I hope कि आप कंप्लीट कर दोगे और आप मुझे इन्फ्लुएंसर बना सकते हो इंस्टाग्राम और Twitter पर फॉलो कर कर। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं जो यहाँ पर दोनों फोन के अंदर डिस्प्ले सुपर एमोलेड पैनल है, HDR10+ को सपोर्ट करते हुए। साथ ही साथ यहाँ पर जो भाई पीक ब्राइटनेस है ये वही है जो फ्लैगशिप डिवाइस के अंदर देखने के लिए मिलती है, यानी कि 800 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है आपको, और आउटडोर में ले जाओगे तो थोड़ी और एक्स्ट्रा देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पर भाई एक तरीके से फ्लैगशिप वाली ही आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिली है यहाँ पर। और यहाँ पर जो व्यूइंग एंगल्स है ना ब्राइटनेस की वजह से वो ज्यादा अच्छे देखने के लिए मिलने वाले हैं आपको। तो भाई ये बिल्कुल फ्लैगशिप डिस्प्ले वाला फोन होने वाला है ड्यू ड्रॉप नोच के साथ। फ्रंट और बैक पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है। तो यहाँ पर भाई बिल्ड के मामले में ये फोन A1 देखने के लिए मिला है प्राइस के हिसाब से। अब यहाँ पर जो डिफरेंस है 10X और 10x Pro के अंदर, वो भाई फ्रंट कैमरे को लेकर भी आ जाता है। यहाँ पर 10x Pro में जो फ्रंट कैमरा है वो 20 मेगापिक्सल का है, और वहीं पर नॉन प्रो के अंदर 16 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर देखने के लिए मिलता है। यानी कि इन्होंने पैसों के हिसाब से और नाम के हिसाब से नंबर बढ़ा दिए हैं। अब मुझे लगता है कि यहाँ पर इतना बड़ा डिफरेंस नहीं होने वाला कैमरास के अंदर भी। अब ऐसे किस वजह से अभी बताता हूँ। तो यहाँ पर दोनों ही फोन के अंदर 5G SIM आप चला सकते हैं, वो भी दो दो एक साथ। और ऐसा इस वजह से because इसके अंदर जो प्रोसेसर है MediaTek का Dimensity 820, ये डुअल 5G को सपोर्ट करता है। और यहाँ पर एक बात और बता दूं, ये जो प्रोसेसर है ये Snapdragon 765G से ऊपर है, 855 से नीचे आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। तो इस चीज से एक तो चीज क्लियर हो जाती है, जो Mi 10 youth addition निकाला था Xiaomi वालों ने, तो यहाँ पर भाई उसको सीधी सी टक्कर देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि Mi 10 Youth के अंदर Snapdragon 765G है और इसके अंदर Dimensity 820 processor देखने के लिए मिलता है। तो भाई यहाँ पर गेमिंग वाले लोंडो के लिए ये फोन इस वजह से भी तगड़ा है क्योंकि ये प्रोसेसर ज्यादा अच्छा है 765G से प्राइस के हिसाब से। और ऊपर से यहाँ पर एक चीज और देखी जाए, यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलते हैं 360 सराउंडिंग एंटीनाज, यानी कि आपको चारों तरफ फोन के लगभग एंटीनाज देखने के लिए मिलते हैं। आप गेम खेलते खेलते अगर किसी एंटीना को कवर भी कर लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको काफी पहले भी वीडियो के अंदर बताया था, अगर आप कवर करेंगे तो दूसरा एंटीना नेटवर्क को कवर कर लेगा। देख रहे हो क्या हो रहा है, कवर कवर खेल रहे हैं यहाँ पर। तो भाई ये चीज मुझे काफी तगड़ी लगी। अब बाकी आप यहाँ पर क्लियरली देख ही सकते हैं। और यहाँ पर एक चीज अभी मैं भूल रहा हूँ, वो ये है कि यहाँ पर आपका लिक्विड कूलिंग भी देखने के लिए मिलेगी दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर।
अब यहाँ पर एक जो डिफरेंस देखने के लिए मिलने वाला है वो ये है कि NFC है प्रो के अंदर, नॉन प्रो के अंदर NFC नहीं है। और यहाँ पर जो बैटरी है 4520 mAh की दोनों के अंदर ही है, लेकिन नॉन प्रो के अंदर भाई 22.5 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग है और प्रो के अंदर 30 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग है। अब यहाँ पर जो मेन डिफरेंस आप लोगों को लग सकता है चार्जिंग के अलावा वो बैक कैमरा सेंसर में भी है। जो नॉन प्रो यानी कि 10x उसके अंदर आपको 3 कैमरास दिए गए हैं, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर दोनों में ही है, 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle camera sensor दोनों में ही है, लेकिन 8 मेगापिक्सल का OIS के साथ 3x optical zoom वाला कैमरा सेंसर प्रो के अंदर है, नॉन प्रो के अंदर देखने के लिए नहीं मिलता। तो यहाँ पर ये थोड़ी सी एक डिसएडवांटेज लगी। बाकी यहाँ पर जो लास्ट कैमरा सेंसर है दोनों में वो 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा सेंसर है। तो यहाँ पर देखा जाए तो बस बैक कैमरा सेंसर और चार्जिंग में थोड़ा सा डिफरेंस लगा। बाकी मुझे फोन काफी तगड़े लगे दोनों ही, क्योंकि यहाँ पर अगर आप गेमिंग वगैरह करते हो और आपको अच्छा प्रोसेसर चाहिए कम बजट में तो इस फोन का आप वेट कर सकते हो। और Mi 10 Youth को भाई सीधी टक्कर दे दिया इन्होंने, और हो सकता है ये जो 10x Pro है भाई ये Poco F2 के नाम से भी आपको देखने के लिए मिल जाए।
I'm like, ah, fuck.
और भाई ऐसा मैं लिख कर नहीं दे रहा, मैं जस्ट प्रेडिक्ट कर रहा हूँ ये चीज, क्योंकि ऐसा होता है। Redmi K30 Poco X2 था, Redmi K30 Pro जो था वो Poco F2 Pro नाम से आया और मैंने आपको काफी पहले बताया था। और यहाँ पर मैं ये चीज प्रेडिक्ट करता हूँ कि यहाँ पर Dimensity 820 होने की वजह से हो सकता है कि ये Poco F2 हो। सो that's it guys, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, अगर मत जाना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को कर देना प्रेस, और एम करते हैं इस वीडियो पर 2.5 के लाइक्स का। सो that's it guys, मिलते हैं जल्द कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जो मन में गाइस वो करो do watch your heart, stay tuned with that Unbox guys, bye.